इनमें फोकस उन्हीं व्यक्तियों पर रहा है जो किसी भी प्रकार के अपराधों में सम्मिलित रहे हैं। इसी प्रकार से गुंडा एक्ट की कार्रवाई की गई है, गैंगस्टर की कार्रवाई की गई है। जनपद के हर पोलिंग सेंटर को ऑनलाइन उसको मैप किया गया है, वल्नरेबिलिटी मैपिंग की गई है और जो कारक थे उनके खिलाफ वैधानिक कार्रवाई की गई है।
प्रतापगढ़ में लोकसभा का चुनाव छठवें चरण में है, नामांकन की प्रक्रिया जारी है और किस तरह की पुलिसिंग की व्यवस्था की गई है मतदान के दौरान, हमारे साथ बात करने के लिए Satpal Antil जी एसपी Pratapgarh मौजूद हैं। हम उनसे जानना चाहेंगे, सर किस तरह की तैयारी की गई है शांतिपूर्ण मतदान के लिए?
देखिए, प्रतापगढ़ में बेसिकली जनपद प्रतापगढ़ में सात विधानसभाएँ हैं, जिसमें से कुंडा और बाबागंज विधानसभा वो कौशाम्बी पार्लियामेंट्री कॉन्स्टिट्यूएंसी के अंतर्गत आता है, जिसमें चुनाव 20 तारीख को है। और जो Pratapgarh लोकसभा है जिसमें पाँच विधानसभाएँ आती है, वो मतदान 25 तारीख को है। इसके संबंध में हम लोगों ने एक्सटेंसिव तैयारियां की है, जिसमें कि हर जगह पे एरिया डोमिनेशन की कार्रवाई की गई है। जो ऐसे व्यक्ति थे शांति व्यवस्था प्रभावित कर सकते थे, इस प्रकार के करीब चौंसठ हजार व्यक्तियों के खिलाफ बाउंड डाउन की कार्रवाई की है। इनमें फोकस उन्हीं व्यक्तियों पर रहा है जो किसी भी प्रकार के अपराधों में सम्मिलित रहे हैं और जो किसी प्रकार की शांति व्यवस्था प्रभावित कर सकते हैं। इसी प्रकार से गुंडा एक्ट की कार्रवाई की गई है, गैंगस्टर की कार्रवाई की गई है और साथ के साथ में जो असला है करीब 70% असला डिपोजिशन की कार्रवाई की गई है और जो बाकी असले हैं उनको नोटिस दिए गए हैं और काफ़ी कुछ असले अभी स्क्रीनिंग कमेटी के अंतर्गत हैं। जनपद के हर पोलिंग सेंटर को ऑनलाइन उसको मैप किया गया है और वहाँ पर हमने हर पोलिंग सेंटर पे एक इंचार्ज पोलिंग सेंटर की नियुक्ति की गई है, जिनके द्वारा, जो कि कांस्टेबल और हेड कांस्टेबल रैंक के होंगे, और उनके द्वारा वहाँ पर सभी जानकारियाँ एकत्रित की गई हैं, उनके द्वारा इंटेलिजेंस कलेक्शन किया गया है और उसी के आधार पे कार्रवाई की जा रही है। इसमें उद्देश्य हमारा जो लोएस्ट रैंक है, जिसकी संख्या सबसे ज़्यादा है, उसको एक्टिवली एंगेज करने के लिए, उसको मोटिवेट करने के लिए और उसको चुनाव के लिए प्रोत्साहित करने के लिए ये मोटिव रहा है। और बेसिकली डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन के साथ मिलके अच्छी तरह से 217 हमारे पोलिंग सेक्टर मजिस्ट्रेट्स हैं और तो उनके द्वारा अच्छे से वल्नरेबिलिटी मैपिंग की गई है और जो कारक थे उनके खिलाफ वैधानिक कार्रवाई की गई है।
मतदान के दौरान किस तरह की फोर्स लगाई जा रही है, कितनी पैरामिलिट्री फोर्सेज हैं, कितनी पीएसी है?
देखिए, ये जो कुंडा और बाबागंज विधानसभा है जिसमें मतदान 20 तारीख को है, उसमें आ, सारे सेंटर्स पे जो फोर्स लगेगा वो जनपद से बाहर का फोर्स लगेगा और उसमें 12 कंपनी पैरामिलिट्री और पीएसी की रहेंगी। इसके अलावा इसी प्रकार से जनपद Pratapgarh में जो फोर्स है वो भी सारा फोर्स पोलिंग सेंटर पे बाहरी फोर्स लगेगा, उसमें 28 कंपनी पैरामिलिट्री और पीएसी की रहेगी। और इसमें जो सिविल पुलिस है उसका जो कंपोनेंट है वो शांति व्यवस्था हेतु, एरिया डोमिनेशन हेतु और वैधानिक कार्रवाई हेतु रहेगा। इसके अलावा हमने डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन के साथ मिलके हर पोलिंग सेंटर के लिए जो फोर्स मल्टीप्लायर्स हैं, चाहे उसमें माइक्रो ऑब्जर्वर्स हैं, चाहे उसमें सीसीटीवी कैमरा का इंस्टॉलेशंस हैं, चाहे उसमें पैरामिलिट्री है, तो इस प्रकार से हमने डिवाइस किया है ताकि लार्जली जो पोलिंग सेंटर्स हैं उनको कवर किया जा सके। इसमें क्रिटिकल और जो वल्नरेबिलिटी मैपिंग की गई है इसके अंतर्गत भी जो इस प्रकार के एरिया हैं जहां पर किसी प्रकार से मतदान को प्रभावित किया जा सकता है, तो इस प्रकार के कारक, कारकों के खिलाफ कार्रवाई भी की गई है और जो इस प्रकार के मतदाता हैं उनके अंदर कॉन्फिडेंस बिल्डिंग की कार्रवाई की गई है जो लगातार जारी है और इसमें काफ़ी कमी भी देखने को मिली है।
क्या सभी बूथों पे सीसीटीवी कैमरे लगाए जा रहे हैं या फिर वर्नेबल और क्रिटिकल जो है उन्हीं पे?
नहीं, वो करीब 15 से 20 प्रतिशत के आसपास बूथ हैं जिन पर रहेंगे और इसकी लगातार समीक्षा जिलाधिकारी महोदय के द्वारा की जा रही है, सीडीओ Pratapgarh के द्वारा की जा रही है। तो हर एक पोलिंग सेंटर पे वहाँ की क्या विशेष परिस्थितियाँ हैं, इस चीज़ को कंसीडर करते हुए जो भी फोर्स मल्टीप्लायर हैं उनको यूज़ किया जा रहा है।
अब तक कितने लोगों पे गैंगस्टर की कार्रवाई की गई है, गुंडा एक्ट या जिला बदर की कार्रवाई?
देखिए, चुनाव के दृष्टिगत सात गैंगस्टर के अंतर्गत 24 लोगों पर गैंगस्टर की कार्रवाई की गई है, एक सौ सैंतीस लोगों पर गुंडा एक्ट की कार्रवाई की गई है, 24 असला निरस्तीकरण किए गए हैं और करीब 28 जो है आज का फिगर है वो 28 व्यक्तियों को जिला बदर की भी कार्रवाई की गई है और ये कार्रवाई प्रचलित है। अगले 6-7 दिन में और ज़्यादा इसमें अच्छे परिणाम देखने को मिलेंगे।
तो ये थे SP Pratapgarh Satpal Antil जी। इन्होंने व्यापक पैमाने पर तैयारी करी रखी है कि निष्पक्ष और शांतिपूर्ण मतदान हो और अधिक से अधिक मतदान करने की पूरी व्यवस्था की गई है। मनोज त्रिपाठी, Pratapgarh.
उत्तर प्रदेश की हर खबर से अपडेट रहने के लिए श्रेष्ठ यूपी को करें सब्सक्राइब, बेल आइकन दबाएं और देखते रहें श्रेष्ठ यूपी।